आइए देखते हैं आज एक छोटा सा बढ़िया सा प्यारा सा लेसन है जो कक्षा दसवीं के science वन से है। उस चैप्टर का नाम है ऊष्मा, the heat. ऊष्मा से संबंधित कुछ प्रश्न हम आपको यहाँ पर देंगे और उसके आंसर भी बताएंगे। आप धीरे धीरे करके एक एक करके देखते रहिए और ये अभी कुछ ही मिनटों में आपका पूरा का पूरे लेसन के जितने भी objective question हैं वो तैयार हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। अब question number one, question number one है, हवा में उपस्थित पानी के वाष्प को डैश नाम से जाना जाता है। <clears throat> प्रश्न फिर सुनिए, हवा में उपस्थित नमी को क्या कहते हैं? ऐसे करके क्वेश्चन आपको आएगा। The wet the water vapour presence in the air is called, ऐसा। अब यहाँ डैश में आपको एक आंसर लिखना है। आंसर क्या होगा? हवा में जो नमी होती है, हवा में जो पानी की मात्रा होती है, उसको हम कहते हैं आर्द्रता। आर्द्रता, ये देखिए आर्द्रता, ये। और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Humidity. The water present in air is called humidity. समझ गए ना? अब आइए हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। बहुत मस्त क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे। समान द्रव्यमान के पिंडों को समान तापमान दिए जाने पर भी उनके अंतिम तापमान अलग-अलग होते हैं। क्यों होते हैं आप बताना है, पर समझ लीजिए। मान लीजिए हमारे पास कुछ अलग-अलग धातुओं के अलग-अलग गोले हैं, पिंड हैं। हम उनको समान समय के लिए समान टेम्परेचर देंगे, माने इक्वल टेम्परेचर भी दे रहे हैं, टाइम भी इक्वल ही दे रहे हैं। लेकिन जब बाद में हम उनका टेम्परेचर नापते हैं ना, तीनों अलग-अलग धातुओं के टेम्परेचर इक्वल नहीं होते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जितनी भी धातुएं होती हैं या जितने भी पदार्थ होते हैं, सारे पदार्थों के ऊष्मा धारण करने की क्षमता, जिसको हम कहते हैं विशिष्ट ऊष्मा धारकता, ये अलग-अलग होती है। तो आपका आंसर क्या होगा? समान द्रव्यमान के पिंडों को समान तापमान दिए जाने पर भी उनके तापमान अलग-अलग होते हैं, क्योंकि विशिष्ट ऊष्मा धारकता के कारण।
When, when various type of objects are given equal heat for equal time, but they don't show the equality in reference of temperature only because of specific heat capacity. Specific heat capacity. Question number 3. Question number 3 है, ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में बदलते समय ऊष्मा जाती है। अब ऊष्मा दी जाती है कि ली जाती है? ध्यान सुनना, जब कोई पदार्थ ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में बदलता है उस समय ऊष्मा जानते हैं क्या होती है? ऊष्मा निष्कासित की जाती है, ऊष्मा निकाली जाती है, हीट रिलीज की जाती है। आपका आंसर क्या होगा? रिलीज। यहाँ पर क्या होगा आपका? रिलीज या गिवन आउट या निष्कासित होती है। क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे। डैश उपकरण का प्रयोग पानी के असंगत व्यवहार के अध्ययन के लिए किया जाता है। Means which operators is used to study the anomalous behaviour of water. पानी के असंगत व्यवहार का अध्ययन करने के लिए वो कौन सा उपकरण है जिसका उपयोग आप करते हैं? तो वो है आपका यहाँ पर पानी का असंगत व्यवहार पता करने के लिए होप का उपकरण। सुन लीजिए यहाँ पर होप का उपकरण, hope's operatous. आइए क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। पानी के, पानी को उबालकर वाष्प बनाते समय, ध्यान देना, जब पानी को आप उबाल करके वाष्प बनाएँगे उसमें क्या होता है? यहाँ पर कौन सी चीज है जो ग्रहण की जाती है और कौन सी चीज है जो स्थिर रहती है? Which out of heat and temperature is absorbed and which is constant while boiling the water. तो आप यहाँ देखिए, यहाँ पर आपको सबसे पहले ऊष्मा ग्रहण की जाती है, हीट इज एब्जॉर्ब्ड, तापमान स्थिर रहता है, टेम्परेचर इज कांस्टेंट। ओके, अब क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे। पिघलने पर बर्फ का आयतन डैश होता है। अब आपको ये लिखना है कि कम होता है कि बढ़ता है। जब बर्फ पिघलती है तो द्रव बनेगा और आप जानते हैं द्रव का आयतन बर्फ के आयतन से कम होता है। इसका मतलब पिघलते समय बर्फ का आयतन घटता है। The volume of ice decreased while melting. ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर हम देखेंगे 7।
देखना यहाँ पे, वाष्प के संघनित होते समय डैश निकलता है और डैश स्थिर रहता है। अब ये पहले वाला प्रश्न आ गया यहाँ पर। When water vapour condensate which thing is release and which is constant. यहाँ आपका ब्रैकेट में ऑप्शन दिया है ताप और ऊष्मा, टेम्परेचर एंड हीट। तो आप यहाँ पर करेंगे, निकलेंगे क्या यहाँ पे, यहाँ पर फर्स्ट में आप क्या निकलेंगे, heat and temperature. Heat is released while temperature is constant. Question number eight, बर्फ वह पदार्थ है जो पिघलते समय यहाँ, और पानी वह पदार्थ है जो जमते समय क्या होता है। माने बर्फ वह पदार्थ है जो पिघलते समय फैलता है, ठीक है, फैलते समय क्या, बर्फ वह पदार्थ है जो पिघलेगा तो क्या होगा, आयतन कम होगा, मतलब संकुचित होगा। जबकि पानी वह पदार्थ है जब जमेगा तो उसका आयतन बढ़ेगा, माने फैलता है। Means ice while melting, ice क्या होता है, ice is contract and water is expand. अभी question number nine, question number nine देखेंगे यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, एक किलोग्राम बर्फ को जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान पर पिघलकर एक किग्रा पानी बनने में कितने कैलोरी ऊष्मा अवशोषित होती है? How much amount of heat is absorbed while the melting of one KG ice in form of one KG water. आपका आंसर होगा एटी कैलोरी। क्या होगा यहाँ पे, एटी कैलोरी। ध्यान देना, जब एक किग्रा बर्फ जीरो डिग्री सेल्सियस पर पिघलकर एक किग्रा पानी बनाएगी तो उसके लिए ऊष्मा अवशोषित होगी, कितना होगी, एटी कैलोरी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे, वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कितनी होती है? वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा पाँच सौ चालीस कैलोरी होती है। ठीक है ना। The latent heat of the evaporation is five forty calorie, five forty calorie per gram, calorie per gram. ठीक है, अच्छा अब आप क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट मतलब कौन सा, इलेवन है। द्रवण की गुप्त ऊष्मा डैश कैलोरी होती है।
The latent heat of the melting is dash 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 dash. अब इसमें आप क्या लिखेंगे? 11 में 80 कैलोरी पर ग्राम, ये याद रखना, 80 कैलोरी पर ग्राम। क्वेश्चन नंबर 12, पानी का तापमान 0 से 40 करने पर उसका आयतन क्या होता है और घनत्व क्या होता। अब ध्यान रखना, जब हम पानी को 40 से नीचे लाएंगे तब उसका व्यवहार असंगत होता है, माने उल्टा होता है। लेकिन जब हम 4 से ऊपर जाएंगे तो नॉर्मल वस्तु की तरह करेगा। मतलब क्या करेगा, जब 4 से ऊपर मतलब 4 से 10 पर जाओगे उसका आयतन जो है, वॉल्यूम जो है वो बढ़ेगा और उसका घनत्व, डेंसिटी क्या होगा, वो बढ़ेगी। उल्टा होता है अपन जानते हैं आप लोग ना, ठीक है। अच्छा, उसका वॉल्यूम बढ़ेगा और घनत्व घटेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13, 4 डिग्री सेल्सियस तापमान पर पानी का घनत्व इतना होता है, कितना होता है सबसे ज़्यादा, याद रखना प्रश्न को, 4 डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व सर्वाधिक होता है। अब सर्वाधिक होता है, आप एक आंसर ये लिख सकते हैं, या कभी-कभी अगर ऑप्शन आपको दे दिया जाए, जैसे यहाँ पर है देखना, 10 होता है, 4 होता है, 4 इंटू थाउजेंड होता है, 1 इंटू थाउजेंड होता है, 1 इंटू थाउजेंड पर मीटर क्यूब। इसमें सबसे ज़्यादा कौन है आपका, ये है, ठीक है। कौन सा है, 4 इंटू थाउजेंड किग्रा पर मीटर क्यूब। अब आप ऑप्शन दिया है तो जो सबसे ज़्यादा आप उसको लिख लीजिए, और ऑप्शन नहीं दिया गया तो इतना याद रखिए कि 4 डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व क्या होता है, सबसे ज़्यादा होता है। क्योंकि देखो अभी जब 4 के नीचे आएंगे, 4 के जब नीचे आएंगे तो क्या होगा, आयतन बढ़ेगा, पानी का आयतन बढ़ेगा, आयतन बढ़ेगा, घनत्व घटेगा, इसलिए 4 पर सर्वाधिक होता है। या तो ऑप्शन अगर दिया गया है तो जो सबसे ज़्यादा दिखे आप उसका आंसर लिख सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन दोनों प्रकार से आपको आ सकता है। क्वेश्चन नंबर 14, अब फिर, फिर वही प्रश्न आ गया, पानी का अधिकतम घनत्व किस तापमान पर होता है? The maximum density of the water is at dash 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 degree Celsius. 4 degree पे भाई, किस पे? 4 पे होता है। पानी का सर्वाधिक घनत्व 4 डिग्री सेल्सियस पर होता है। चलिए अब आपने 14 क्वेश्चन तो देख लिया, 14 नंबर आपको मिल गए। अब आइए हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 से आगे क्या है। अब यहाँ देखना, प्रश्न है, 1 किलोग्राम पानी का तापमान 14.5 से 15.5 तक करने के लिए, मतलब 14.5 से 15.5 मतलब एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए कितने ऊष्मा की ज़रूरत होती है? याद रखना 4180 कैलोरी, ठीक है, 4180 जूल, सॉरी जूल की आवश्यकता होती है। अब इसको आप अगर कैलोरी बनाना चाहें तो बस सिंपल सी बात है, 4180 का भाग कर दीजिए। अगर आप कैलोरी, देखिए ध्यान रखना, अगर जूल को कैलोरी में कन्वर्ट करना है तो 4.18 का डिवाइड कर दीजिए, और अगर कैलोरी को जूल में करना है तो आप वहाँ पर कैलोरी में इसका गुणा कर दीजिए 4.18 का। अगर ये जूल की, अगर जूल निकालना चाहेंगे ना तो 4.18 का डिवीजन करेंगे, इसमें आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ देखना। क्वेश्चन नंबर 16 क्या बोलता है? विशिष्ट गुप्त ऊष्मा को इस इकाई में व्यक्त करते हैं। विशिष्ट गुप्त ऊष्मा को कौन सी इकाई में व्यक्त करते हैं? The specific latent heat is expressed in this unit. अब यूनिट क्या है ध्यान रखना, कैलोरी पर ग्राम, कैलोरी पर ग्राम, याद रखना। नेक्स्ट है सापेक्ष आर्द्रता की इकाई डैश होती है। The unit of relative humidity is dash. अब याद रखना, सब जब सापेक्ष आ गया, तुलनात्मक आ गया, कोई चीज तुलनात्मक होगी तो उसमें कोई इकाई, कोई यूनिट यूज नहीं होगी। यहाँ पर क्या हो गया, नहीं होती है। There is no any unit for the relative humidity. Question number 18 देखेंगे, निरपेक्ष आर्द्रता की इकाई क्या होती है? What is unit of absolute humidity. तो आप इसका आंसर क्या देखेंगे, याद रखना, इसका बड़ा अच्छा आंसर है। इसका होता है कि ग्राम माने केजी पर एम क्यूब। ये क्वेश्चन नंबर 18 आपका हो गया है। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19, ध्यान देना। आर्द्रता मापक यंत्र माने जिस यंत्र से, जिस उपकरण से आर्द्रता को नापते हैं उसका नाम क्या है, उसे हम बोलते हैं आर्द्रता मापी या हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर, आर्द्रता मापी हाइग्रोमीटर। क्वेश्चन नंबर 20 इस सेक्शन का लास्ट क्वेश्चन है। एसआई पद्धति में ऊष्मा की इकाई क्या होती है? याद रखना जूल। एसआई पद्धति में ऊष्मा की इकाई जूल होती है।
The unit of heat in SI system is joule. अब आपका ये सेक्शन नंबर वन हो गया जो कि ट्वेंटी मार्क का क्वेश्चन था। अब आइए हम कुछ क्वेश्चन देखेंगे सेक्शन नंबर बी में। अब सेक्शन नंबर बी में कुछ हम छोटे क्वेश्चन देखेंगे, कुछ डिफिनेशन देखेंगे और साथ में मैच देखेंगे। मैच क्रिकेट वाला नहीं, यहाँ जोड़ियाँ मिलाओ क्रिकेट। अब सेक्शन बी में एक वाक्य में आपको इसका उत्तर लिखना है। क्वेश्चन नंबर वन है, शीत प्रदेशों में किस प्रभाव से जलीय जीव जीवित रहते हैं? अब देखना, जरा ध्यान देना, अगर ये क्वेश्चन आपको दो या तीन नंबर का आता है तो डिटेल में लिखना पड़ेगा, और अगर एक नंबर में आता है तो लिखना पानी के असंगत व्यवहार के कारण, due to the anomalous behaviour of water. ठीक है, अब डिटेल में आता है तो आप बड़े प्रश्न पढ़िए इसका। हवा में उपस्थित नमी को क्या कहते हैं? The water presence in air is called humidity. ये प्रश्न पहले आया था। हवा में उपस्थित नमी को आर्द्रता कहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, सीजीएस पद्धति में विशिष्ट ऊष्मा धारिता की इकाई, धारिता जरा ध्यान देना, धारिता की इकाई क्या है? What is the unit of specific heat capacity in CGS system? आपको पीछे प्रश्न मिला है, याद है कि नहीं याद है? अगर नहीं याद है देख लो, कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, एम के एस पद्धति में ध्यान देना, सी जी एस में कैलोरी है तो एम के एस में आप किलो कैलोरी कर देंगे, याद रखना बस सिंपल तो है। अगर विशिष्ट ऊष्माधारिता की इकाई आपको सी जी एस में बोले, बोला जाता है तो कैलोरी पर ग्राम करते हैं, और अगर एम के एस में है यहाँ किलो कैलोरी कर दोगे, यहाँ के जी कर दोगे, हो जाएगा, सिंपल सी बात है ना। क्वेश्चन नंबर फोर हो गया हमारा। अब है फाइव, ओसांक किसे कहते हैं? सबसे सिंपल सबसे important question, what is dew point? जिस तापमान पर हवा जल की वाष्प से या जल की नमी से संतृप्त हो जाती है उसी तापमान को ओसांक कहते हैं। ठीक ना। At the temperature when air is saturated with the, with the air droplets is called, is called dew point. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव हो गए। अब जरा क्वेश्चन नंबर आप सिक्स में देखेंगे, मेरा मन करता है मैं आपके लिए छोड़ दूं उसको। देखो पहला है ऊष्मा किसे कहते हैं? What is the heat? Simple तो है, ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है। तापमान क्या है? तापमान किसी पदार्थ में सन्निहित समाहित ऊष्मा की मात्रा है। और ध्यान देना, ऊष्मा की इकाइयाँ कैलोरी, किलो कैलोरी और जूल। और तापमान की इकाई क्या होती है? Degree Celsius, Fahrenheit and Kelvin. ठीक है। गुप्त ऊष्मा क्या है? गुप्त ऊष्मा है सिंपली अगर देखें, किसी पदार्थ के एक अवस्था से दूसरी अवस्था में रूपांतरित होते समय जिस तापमान पर ऊष्मा ग्रहण की जाती है उसे हम कहते हैं गुप्त ऊष्मा, latent heat. What is latent heat? The latent heat is a certain temperature on which temperature is being absorbed by any object. विशिष्ट ऊष्मा परिभाषा हुई है। आर्द्रता आप कई बार देख चुके हैं। अब आइए देखेंगे, यहाँ पर फिर से आपके लिए आंसर लिख दिया गया है। क्वेश्चन नंबर आप देखेंगे सिक्स, सीजीएस पद्धति में विशिष्ट ऊष्मा धारिता की इकाई क्या है? देखिए ये प्रश्न कई बार रिपीट कर दिया है, इसलिए ताकि भूले ना आप। सीजीएस में कैलोरी पर ग्राम सेल्सियस है और एमकेएस में किलो कैलोरी पर, देखो यहाँ गलत हो गया, ध्यान देना, किलो कैलोरी पर, पर केजी डिग्री सेल्सियस है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, रॉकेट के पीछे सफ़ेद धुएं की लकीरें क्यों बनती हैं? अब ध्यान सुनना, जब रॉकेट हवा में जाता है, रॉकेट नभमंडल से वायुमंडल में जाता है तो उससे वाष्प निकलते हैं, और वाष्प निकलने, निकलते समय अगर वहाँ वायुमंडल का टेम्परेचर कम है तो उस पानी की वाष्प का संघनन हो जाता है, कंडेंसेट हो जाते हैं, और संघनित होकर के वो ड्यू ड्रॉप के रूप में दिखाई देते हैं। अब ध्यान आपने ये भी दिया होगा, अगर कभी-कभी वो जो रॉकेट के पीछे लकीरें दिखती हैं बादल की तरह, धुएं की तरह, कभी-कभी काफ़ी समय तक रुकी रहती हैं और कभी-कभी जल्दी ख़त्म हो जाती हैं। ऐसा क्यों हो जाता है? Depend upon temperature. अगर तापमान ज़्यादा है, अगर तापमान ज़्यादा है तो बस जल्दी ख़त्म हो जाती हैं, या तो कभी-कभी बनती ही नहीं है। अगर टेम्परेचर कम है तो क्या होगा? संघनन होगा, कंडेंसेट होगा, उससे वो लकीरें हमको दिखाई देती हैं। चलिए, सर्दियों में पानी के नल क्यों फट जाते हैं? सिंपल सी बात है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। सर्दियों में जब पानी के नल के अंदर समाहित पानी, जल का तापमान 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे आता है तो पानी के असंगत व्यवहार के कारण उसका आयतन बढ़ता है। आयतन बढ़ने से पानी की जो नलें होती हैं, पाइप होती हैं, वो फट जाती हैं। या सीधा लिखिए, पानी के असंगत व्यवहार के कारण आपका ये आंसर हो जाएगा। ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 9, नाइन है, पानी से पूरी भरी बॉटल फ्रीजर में रखने पर टूट क्यों जा, जाती है? Why does the bottle full of water broke inside the freezer? यह भी पानी के संगत व्यवहार कारण। ओस क्यों पड़ती है? अब ओस ये पड़ती है, जब वायुमंडल में नमी की मात्रा बढ़ जाती है तो हवा जो होती है वो संतृप्त हो जाती है, सेचुरेट हो जाती है, तो जो वाष्प के कण हैं वो पानी की बूंदों के रूप में प्रकट होते हैं। अब क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इसमें आपको जोड़ियां मिलानी है। यहाँ पर ए और बी दो कॉलम दिए गए हैं, ए और बी में आप मिलाइए, जब देखते हैं क्या क्या है। जल का असंगत व्यवहार का संबंध किससे है? सापेक्ष आर्द्रता नहीं भाई, वन किलो कैलोरी ये भी तो इकाई है, फोर डिग्री ये भी नहीं, होप का उपकरण बिल्कुल सही, माने वन के सामने आपका डी रहेगा, एक आंसर तो हो गया। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड, जल का महत्तम घनत्व कई बार मिला भाई। जल का सर्वाधिक घनत्व कब होता है? जब उसका आयतन सबसे कम होता है। आयतन सबसे कम कब होता है? फोर डिग्री सेल्सियस पर। इसका मतलब टू में आपका रहेगा सी, ठीक है, टू का सी बराबर है। अगला है जल की विशिष्ट ऊष्माधारकता। जल की विशिष्ट ऊष्माधारकता ये सापेक्ष आर्द्रता में आ जाएगा भाई, ठीक है, नहीं ये आएगा इसमें वन कैलोरी पर ग्राम। संघनन क्या होता है? संघनन का संबंध ओसांक से है ना, ओस की बाद बूंद निकलना, ठीक है। अब आपने क्वेश्चन नंबर बारह देख लिया, अब आगे देते हैं बारह ही, बारह ही है, चलिए ये भी जोड़ियां हैं, ये भी आप बना लेंगे। देखिए जरा, विशिष्ट ऊष्माधारिकता का संबंध किससे है? जरा तो बड़ा हो गया ये देख दो, उसका संबंध वन का संबंध कैलोरी से है, एक का डी हो गया, ठीक है। एक है और कुछ नहीं है, अरे हाँ, एक का हो जाए किलो कैलोरी प्रति केजी, यही है ना, पहले का ई है, यहाँ लिख देता हूँ मिट जाएगा, पहले का ई देख लेना। दूसरा है ऊष्मा, ऊष्मा का संबंध कैलोरी से है, तो दूसरे का डी। तापमान का ओसांक से कम होने पर क्या होता? जब तापमान ओसांक से कम हो जाएगा तो संघनन होता भाई, जल का संघनन होता है, ठीक है। चौथा, जल का संगत व्यवहार, ये होप का उपकरण यहाँ पर आ गया। इस प्रकार आपने इस चैप्टर से संबंधित जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे उसको देखा। अब बड़े क्वेश्चन के लिए आप वेट कीजिए और वेट करते करते इस वीडियो को कंफर्म कर लीजिए, तब फिर मैं आपको अगले बड़े प्रश्नों का इसी चैप्टर से बड़े जो प्रश्न होंगे, साइंटिफिक रीजन होंगे, वो प्रश्न मैं आपको दे दूंगा। और हाँ, वीडियो देखने के बाद में अगर आपको वीडियो समझ में आई हो, अच्छी लगी हो, आपके काम में लगी हो, तो सब्सक्राइब करना बनता है और साथ में लाइक का बटन दबाना न भूलें। अगर पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब और बेल आइकन तो ज़रूर दबाएंगे ताकि ऐसी ही सुंदर सुंदर वीडियो आपके एग्जाम के लिए उपयोगी वीडियो हम आपके लिए लगातार लाते रहें और आपको निरंतर बिना किसी रुकावट के वीडियो मिलती रहे। Thank you very much. फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।